Welcome back नाज़रीन। इस वक्त लाहौर में पंजाब असेंबली के 500 गज़ के इर्द गिर्द सेक्शन 144 लगाया गया है। एंटी राइट पुलिस बुलाई गई है, रेंजर्स बुलाए गए हैं और ज़ाहिर है अभी मुकाबला यही है। एक तरफ से वो चाह रहे हैं कि सेशन हो जो अपोजिशन है, और अब तो खैर हुकूमत और हुकूमत जो है और परवेज़ इलाही साहब के लोग वो चाह रहे हैं सेशन ना हो, क्योंकि परवेज़ इलाही साहब के पास नंबर्स नहीं हैं to be elected as the chief minister, जो वो बहुत ज़्यादा चाह रहे हैं कि वो बने। तो ये लाहौर की कहानी है। अभी हमारे साथ मुसर्रत जबीन मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा हैं, ऑलवेज वेरी काइंड, हमारे शो में आती बड़ी रेगुलरली, लीडर हैं पीटीआई की। बहुत शुक्रिया मुसर्रत जमशेद साहिबा। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं फैसल चौधरी साहब, हमारे दोस्त एडवोकेट हैं सुप्रीम कोर्ट के, और इस वक्त जो केस लगा हुआ है रूलिंग का, इस पे वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के हवाले से जो डिप्टी स्पीकर की रूलिंग है, he is part of the government's team. और हमारे अपने सलीम बुखारी साहब, senior anchor, analyst, writer, editor and so on. तो इससे पहले मैं पार्टीज़ के पास जाऊं, बुखारी साहब वेरी क्विक टेक आपकी, आपने देखा इस्लामाबाद में क्या हुआ है, है आज, तो आपकी क्या ऑब्जर्वेशंस है एज एन ऑन लुकर?
बहुत शुक्रिया आपका नसीम, आपने याद किया अपने प्रोग्राम में और मुझे बहुत खुशी है फैसल चौधरी साहब तशरीफ़ रखते हैं, मुसर्रत जमशेद चीमा साहिबा हैं, बहुत मेरे लिए काबिल एहतराम है। लेकिन लाहौर में जो कुछ हो रहा है वो वो बयान से बाहर कहना चाहिए उसको, इसलिए कि मुझे हिस्ट्री में कोई प्रेसिडेंट नहीं मिलता कि असम्बली के दरवाज़ों के ऊपर खारदार तारें लगा के चारों तरफ के गेट बंद कर दिए गए हों, उसके इर्द गिर्द सेक्शन 144 लग जाए और वहाँ राइट पुलिस आ जाए। ये माशाअल्लाह पंजाब असम्बली का मंजरनामा तो ज़रा देखें आप, कितना एनवीएबल है, तारीख में सुनहरे हरूफ से ये लिखा जाएगा। और फिर चौधरी साहिबान के होते हुए तो बिल्कुल ही कमाल हो गया, जिनकी ख़ानदानी रवायात कुछ और हैं, वो हमेशा जमहूरियत के साथ रहे हैं और अब चीफ मिनिस्टर बनने के लिए जिस हद तक वो चले गए हैं, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आता है पंजाब में क्या हो रहा है मंजरनामा, और ये किस नतीजे पर पहुंचेगा, इसका भी वही हाल होना है जो सेंटर में हुआ है। देखें ना, मैं मुख्तसरन अगर आप मुझे इजाज़त देंगी तो मैं अर्ज़ करूँगा कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने हमें एक ख़त लहरा के बताया और मैंने यकीन किया कि कोई कॉन्स्पिरेसी हो गई है अमेरिका के अंदर, जिसकी स्पॉन्सरशिप के साथ साथ उन्होंने पैसे भी दिए हैं अपोजिशन को। मैं तो तकरीबन मान गया था, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अपोजिशन को मौका ही नहीं मिला। जो कुछ उन्होंने करना था वो प्राइम मिनिस्टर साहब ने खुद कर दिया। आप ज़रा अंदाज़ा करें, वो कॉन्स्पिरेसी उनकी हुकूमत ख़त्म करने के लिए थी, वो उन्होंने खुद कर दी ख़त्म, और उसके बाद जो वहाँ मंजरनामा है वो आपके सारा सामने है। यही रिपीट होने जा रहा है पंजाब में भी, यही कुछ करने की कोशिश हो रही है। खुदा के लिए खुदा के लिए सियासतदानों को हमारे और ख़ास तौर से जो गवर्नमेंट साइड पर है उनको चाहिए कि कुछ ऐसी रवायात क्रिएट कर दें जिनको एनवी किया जा सके। ये जिस हद तक इस वक्त तक सूरत हाल पहुंच गई है, इससे बदतरीन रास्ते पर ये रवां है और आने वाले दो तीन दिन में वो कुछ होगा जो ना हमने कभी सुना तारीख में और ना खुदा करे कि हम कभी दोबारा सुने।
मसलन
मसलन ये जो कुछ असम्बलियों के दरवाजे बंद, इजलास हो रहे हैं होटलों में, मतलब किसी भी एंगल से इसको आप देखें तो कोई एनवीएबल सूरत हाल तो नहीं है ये। This is not what what democracy is all about.
चलिए,
तो जब हम ये रवायतें जन्म देंगी यहाँ पर के खारदार तारें लगा के दरवाजे बंद कर दें, इजलास जो है जाके आप होटल में बुला लें, डिप्टी स्पीकर कुछ कह रहा है, स्पीकर कुछ कह रहा है, स्पीकर कैंडिडेट भी है चीफ मिनिस्टरशिप का, ये अजीब गरीब है।
से
नसीम, आप भी कोई नहीं नहीं तो नहीं है, आपने भी
जी जी नहीं नहीं बिल्कुल, हम बहुत पुराने हैं। फर्क ये है सर, फर्क ये है कि आप सियासतदानों से और यहाँ के मुक्तदर हलकों से दुआ मांग रहे हैं, हम तो अल्लाह से दुआ मांग रहे हैं क्योंकि इधर फिलहाल कोई हाल नहीं है। <laughs> जी,
But you see Naseem Zehra, Allah is a very busy person.
No, कभी कभी I think कभी कभी अल्लाह मियाँ हम पे भी नजर रहमत है तो ये चल रहा है मुल्क सर, ऐसे तो कोई मजाक नहीं है।
मतलब उनके पास इन चीजों के लिए कहाँ कहाँ टाइम है।
आ, तो आपका क्या ख्याल है फैसल, थोड़े मुसर्रत चीमा साहबा से सुने क्या वो उनका क्या देना, कम टू you.
हाँ हाँ
जी मुसर्रत चीमा साहबा, बेहाल है सूरत हाल।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया नसीम ज़हरा साहिबा और मेरे भाई फैसल और बुखारी साहब को अस्सलाम वालेकुम। देखें, बुखारी साहब की जो एक बात है वो तो बात उनकी उससे मैं इत्तफाक करती हूँ, लेकिन एक हिस्ट्री जो रिपीट हो रही है वो उसका उन्होंने जिक्र नहीं किया। बेहतर था कि वो उसका भी जिक्र करते। छांगा मांगा को जस्टिफाई किया जा सकता है और छांगा मांगा से अगले नेक्स्ट लेवल की जदीद दौर की जदीद सेलिंग एंड बाइंग, आप ज़रा गौर करें कि यहाँ पे तो पूरे का पूरा डिप्टी स्पीकर ही बुक कर लिया गया और जमहूरियत कहाँ है? जमहूरियत ये है जो अवारी एक्सप्रेस के अंदर मुजाहरे हो रहे हैं माशाल्लाह से, एक एक घंटे में ज़मीर जागता है, आधे घंटे बाद फिर सो जाता है। और ये ज़मीर का जागना और सोना और ये जो मंडियां लगाए जाना, क्या ये जमहूरियत है? और ये हम कब तक जमहूरियत का मजाक इस तरह से उड़ाते रहेंगे? फिर मैं ये बताऊं कि दुनिया की किसी तारीख में इसकी एग्जाम्पल नहीं मिलती कि एक पकौड़ों वाला पेपर कोई पकड़ के और उसके ऊपर डेप्यूटी स्पीकर, आपको पता ही है कि जो असेंबली का रूल थ्री है वो डिफाइन करता है कि सेक्रेटरी असेंबली ने एक गजट किस्म का नोटिफिकेशन निकालना होता है, जिसमें ये एक बाहर बैठ के आप रात के चार बजे आप एक सरकारी नोटिफिकेशन निकालते हैं और फिर जब आपका ज़मीर जागता है आफ्टर डील डन, जिसमें माशाल्लाह से ज़बरदस्त तरीके से ज़मीर रोशन करने का जो पैकेज वो लेके बैठे हुए हैं अवारी एक्सप्रेस के अंदर, वो आप सब लोगों को पता है। तो ये मजाक और ये तमाशा बंद होना चाहिए। और जहां तक रहेगी बात कि तकरीबन आप ना माने, जो प्राइम मिनिस्टर ने बात की है वो 110 परसेंट ठीक है। तकरीबन तो वो बात थी जो बगैर किसी सिग्नेचर के जो मेमो गेट वाला जो इशू था उसके ऊपर जिस तरह से तहकीकात हुई, तो मैं ख्वाहिश रखती हूँ, एक पाकिस्तानी भी हम हैं, हम सियासतदान तो हैं, हम टैक्स पेयर हैं इस मुल्क का, कि इसके ऊपर आज़ादाना तहकीकात कराई जाए ताकि जो आज मेरे भाई बहन साथ तकरीबन का लफ्ज़ लगा रहे हैं उनकी ये तकरीबन पूरी हो जाए। और जब आपके चारों चीफ बैठे और उनका जब आ, जो उनकी जो मिनट्स ऑफ मीटिंग्स हैं वो ज़रा निकालें। नसीम ज़ारा साहिबा, आपने तो बड़ी आप तो बड़ी बैलेंस्ड बात करती हैं, तो उसमें ये बात वाज़ेह हो जाती है कि कोई फैब्रिकेटेड चीज़ नहीं है, वो 110 परसेंट ठीक बात है। उन्होंने जो जो लफ्ज़ उस लेटर के अंदर लिखा, आज वो तमाशा पहले फेडरल गवर्नमेंट में हुआ, सिंध हाउस में हुआ, आज अवारी एक्सप्रेस में हो रहा है और फ्लैटीज के अंदर हो रहा है।
अच्छा, ये जी
देखें हम क्या चाहते हैं, हम ये चाहते हैं कि अवाम के मैंडेट को अब्यूज करना बंद कर दें, उसको उसकी खरीदो फरोख्त करना बंद कर दें।
अच्छा जी, you made your point, थोड़ा आगे जाने दें। जी जी मुसर्रत साहब जरा आगे जाने दें। और ये हम आपको बताते चलें कि अस्करी ज़राए जो हैं, और ये I am saying this now क्योंकि बहुत से जर्नलिस्ट बात उनसे भी ज़ाहिर कर रहे हैं बिकॉज उनका नाम बार बार आ रहा है, उनके कहने के मुताबिक बहुत क्लियरली उन्होंने कहा कि जो उस इलामिये में है, जो कि ये है कि जो डिप्लोमेटिकली उन्होंने बात की वो इंटरफेरेंस थी, वो गलत थी। वो कह रहे हैं उससे ज़्यादा हमारे पास कुछ नहीं है, हमें कुछ नहीं पता, ना हमारे पास एविडेंस है कि कोई प्लान हुई है कंस्पिरेसी, ना हमारे पास ये एविडेंस है कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस कोई अमेरिका के साथ मिल के हुआ है। उन्होंने इस हद तक हमें कहा कि आप ये भी कह नहीं, मैं तो उनका बता रही हूँ बीबी, मैं आपसे आर्ग्यू नहीं करी।
इसका मेरे से जवाब एक लाइन में ले लें।
आपने जो फरमाया ना, मैं वो आपको आई वाज जस्ट आपकी खिदमत में पेश कर रही थी कि ये उन्होंने कहा है।
जी जी मैं भी उसी उन्हीं को उन्हीं को जवाब दे देती हूँ। मैं ये अर्ज करती हूँ कि उस लेटर के ऊपर जो जो कुछ लिखा था, उस लेटर आया, लेटर ठीक था, ये इन्होंने एक्सेप्ट किया, राइट। अब लेटर की जो स्टोरी बोर्ड था वो आज रियलिटी है, तो इसको अवाम, मुझे, आपको अंडरस्टैंड करने के लिए किसी रॉकेट साइंस की जरूरत नहीं है।
अच्छा चले ठीक ठीक ठीक
लेटर ठीक था, ये बात सच है कि लेटर आया, इस बात को उन्होंने माना, लेटर में जो लिखा था वो आज हो रहा है।
जी अच्छा, आप कह रही हैं एक स्टोरी बोर्ड था,
तो अब मैं ये कैसे मान लूं कि इल्हाम था या ये रातों रात ये ज़मीरों के जो माशाल्लाह से टोकरे उठा उठा के मसलन जितना गुड़ डाला जा रहा है उतना ज़मीर मीठा हो रहा है, तो ये तमाशा तो एक आम अनपढ़ जाहिल आदमी को भी पता है।
ठीक अच्छा जी जी वो वो अच्छा अच्छा अभी ठीक, आपका जी पॉइंट मिल गया हमें। आज कोर्ट ने मुतअद्दिद मर्तबा कहा है, ये आपको मालूम है फैसल साहब के आपके उन्होंने कहा जो रूलिंग की जो आप बुनियाद है, आप रूलिंग में बार बार ये कह रहे हैं कि जी इल्ज़ामात लगाएं तो इल्ज़ामात के एविडेंस लाएं। You were there in court के बार बार कोर्ट ने इसकी बात की। अच्छा वेरी क्विकली आप कहें, इससे पहले हम ब्रेक के पास पे जाएं, फिर आपके पास हम डिटेल सुनने आएंगे। One word comment on all of this, one line comment.
New elections.
अच्छा जी, न्यू इलेक्शंस। ब्रेक लेते हैं नाज़रीन, बाद वापस आते हैं, गुफ्तगू को जारी रखते हैं। Stay with us.
Welcome back नाज़रीन। बात हम ये कर रहे हैं, ये जो पंजाब की सूरत हाल है, एक तरफ वो है, दूसरी तरफ जो आज कोर्ट की प्रोसीडिंग्स थी उस पर हम बात कर रहे थे फैसल साहब के साथ। वो ये फरमा रहे हैं रहे हैं कि आप election, one word solution is election. अच्छा जी, इलेक्शन तो आप कह रहे हैं फैसल, लेकिन ये बताइएगा कि कोर्ट की ऑब्जर्वेशन है कि आपने एक रूलिंग जिस बेसिस पे दी है और वो एक आपने अक्यूज़ किया, आपने लेबल किया है, उसका हमें मवाद तो दें, उसका एविडेंस तो दें, या आप कह रहे हैं कि वो सब छोड़ के तो चलें इलेक्शन में चलें, बाकी सबको भूल जाएं,
नहीं, देखिए इसके दो दो पहलू हैं। अगर तो इसका मैं आप, आपको कल या परसों की एक ऑब्जर्वेशन जो कोर्ट ने दी वो ये थी कि हम कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी एंड लीगैलिटी के एस्पेक्ट को देखेंगे, हम फॉरेन पॉलिसी और उस पर नहीं जाएंगे।
बस उसी को देखेंगे, पॉलिसी को नहीं देखेंगे। ठीक,
अब उसका मतलब यह है कि वो जो एविडेंस या वो जो चीज़ें हैं जो कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने, साबिक वज़ीर-ए-आज़म मैं कहूँगा, उन्होंने ऑफ़र की है थी कि आप ये जी वो इस वक्त आप ये कहें कि इनकम्बेंट हैं, यानी वो दफ्तर में हैं, वो वेट कर रहे हैं उस वज़ीर आज़म का ताकि वो अपने to to get free from the responsibilities and entrust them to the caretaker prime minister and then he will be, और वो वो पीएम ऑफिस हाउस में नहीं होते, वो बनीगाला शिफ्ट हो चुके हैं।
वो साबिक हैं या हैं जो जो अथॉरिटी एक्सरसाइज कर सकते हैं प्राइम मिनिस्टर की अभी?
नहीं, वो जो डे टू डे अथॉरिटीज़ हैं वो करेंगे, उसके अलावा वो नहीं कर, कर सकते because he is working under Article 224 A, elected prime minister works under Article 91, so there is there is a difference between these two prime ministers.
ठीक ठीक
Anyways, तो इशू ये है कि अगर तो आपने एक आर्गूमेंट ये है और बड़ा स्ट्रॉन्ग आर्गूमेंट है कि अगर आपने जो रीजंस को प्रोब करना है तो फिर तो आपको मेमो गेट जैसा एक कमीशन बनाना पड़ेगा जिसके ऊपर फिर उसका mode and modalities and TORs आपको डिसाइड करनी पड़ेंगी, बिकॉज जिस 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 कॉन्स्टिट्यूशनल जुरिस्डिक्शन में इस वक्त सुप्रीम कोर्ट बैठी हुई है उसमें इंक्विजिटोरियल प्रोसीडिंग्स यानी जिसमें प्रोब या तफ्तीश की जा सकती है या मज़ीद कार्रवाई की जा सकती है फैक्ट्स फाइंडिंग के लिहाज से, वो इस जुरिस्डिक्शन में नहीं हो सकती है। अदालत जो है इस वक्त वो देख रही है कि ये जो आइन में इस चीज़ की गुंजाइश है या नहीं, तो अदालत इससे आगे नहीं जाना चाहती। अब नसीम थोड़ा सा मैं आपको इसके थोड़ा और एलाबरेट कर दूं।
जी, वेरी क्विकली।
हाँ जी, इसमें एक तो रूलिंग वाला पार्ट है, एक रूलिंग के आगे कुछ जो एक्शंस हुए हैं वो भी एक सेपरेट पार्ट है। यानी
लेकिन वो एक सेकंड, वो एक्शन जो हुए हैं रूलिंग के बाद, वो तो रूलिंग की वैलिडिटी और कॉन्स्टिट्यूशनैलिटी इस्टेब्लिश होगी, तो वो जो आगे इलेक्शंस हुए हैं वो फिर आप कहेंगे कि कॉन्स्टिट्यूशनल है।
नहीं, ये ये देखिए, ये मैं आपको ये थोड़ा सा जो मैं हम हम इसको फ़र्क समझाना चाह रहा हूँ वो ये है कि स्पीकर ने रूलिंग दी, राइट रॉन्ग, क्योंकि मामला सबजुडिस है तो मैं ज़रा कॉशियसली उसको वो कोर्ट ने डिसाइड करना है, उसमें दोनों के साइड्स के आर्गूमेंट्स एक के कंप्लीट हो चुके हैं, एक के सुबह हो जाएंगे, कॉन्स्टिट्यूशन उसकी जो है वो करनी।
जी जी।
अब उसके बाद एक एक इवेंट हुआ है। इवेंट ये हुआ है कि प्राइम मिनिस्टर ने बजाय के पावर कंटेन करने के, उन्होंने हुकूमत कंटेन करने के, उन्होंने जो अल्टीमेट सॉवरन यानी अवाम जो हैं पाकिस्तान के, उनके पास जाने का फैसला किया और उन्होंने हुकूमत जो है उसको डिसॉल्व करके इलेक्शन में जाने का।
डिसॉल्व कर दिया,
अब अगर तो वो कोई पावर कंसंट्रेशन होती तो फिर तो जैसे सलाउद्दीन ने कल वहाँ पे कहा था, तो वो जर्मनी की मिसाल दी थी, उसमें पावर कॉन्सेंट्रेट हो गया था, यानी उसके बाद <clears throat> इधर जो है जो अल्टीमेट डिसाइडर है उनके पास जाने का फैसला किया गया।
ठीक
तो अगर तो हुकूमत, <clears throat> अब तो ये साबिक हुकूमत है ना, इलेक्शंस ना ये हुकूमत ने कराने हैं, इस हुकूमत ने, उसके इदारे हैं, उसका केयर टेकर सेटअप है ना, उस इन, इनका उनका नॉमिनेशन की हद तक होगा, लेकिन प्रैक्टिकली जो इलेक्शन करवाने हैं वो इदारों ने करवाने हैं जो कि इस मकसद के लिए बनाए गए।
ठीक है, I got your point. तो आप कह रहे हैं ये रास्ता, ये सलीम बुखारी साहब आपने सुनी ये गुफ्तगू के if you are going to the election so then what's the big deal. आज एक ऑब्जर्वेशन पार्शल ये थी चीफ जस्टिस साहब की कि मैं ये सोच रहा हूँ कि इन्होंने एक जमहूर के पास चले गए, he didn't use the word honourable chief justice, but उन्होंने कहा लोगों के पास चले गए हैं तो फिर आ, वो, वो उन्होंने कदम ऐसा तो नहीं उठाया कि अपने पास ही पावर क्यों, जो ये फैसल कह रहे हैं, आप इसको कैसे देखते हैं जी?
देखिए, पहली बात तो यह है कि ये जो हम बात कर रहे हैं कि जो रिजेक्शन की थी डिप्टी स्पीकर साहब ने, देखिए तीन स्टेजेस होती हैं किसी भी मोशन की। एक होती है जब वो चैम्बर के अंदर सबमिट होती है, आप उसके ऊपर एतराज़ लगा के उसको रिजेक्ट कर सकते हैं। फिर जब वो टेबल होती है, आपके पास कोई एतराज़ है तो उसको लगा के आप रिजेक्ट कर सकते हैं। On the day of voting, जिस दिन वोटिंग होनी है उस दिन आपके पास कोई और ऑप्शन नहीं है। ये कॉन्स्टिट्यूशन कहता है, समझने की बात है, वैसे आप जो मर्जी समझें इसको।
नहीं नहीं, ऐसी सूरत हाल नहीं,
दूसरी बात यह कि उसके बाद के जो एक्शंस हैं वो अभी तक बिल्कुल Mister Imran Khan is acting as a full fledged prime minister. उन्होंने उसके बाद समरी भेजी प्रेसिडेंट को, जिन्होंने फिर नए इलेक्शन के लिए खत भी लिख दिया है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट कह रही है कि every action of the prime minister and the president is subject to approval और linked with the proceeding in the Supreme Court.
नहीं ऐसा नहीं कहा यार Supreme court के बारे में।
पता नहीं ये कैसे आर्डर पास हो रहे हैं जनाब। तो कहने का मतलब ये है कि एक गलती हो गई, अभी उसको हम यानी ठीक कर नहीं पाए हैं, तो गलतियों के ऊपर गलतियां होती जा रही हैं। यही कुछ अभी मेरी बहन कह रही थी कि वो छांगा मांगा नहीं है, आवारी नहीं है। ये मंडियां तो बहुत पहले से लगती रही हैं। नसीम ज़ारा को याद होगा एक दुलाई कैंप भी था, उसके बाद आपको याद है छांगा मांगा आपने खुद कह दिया, तो जहाज में भी तो मंडियां लगी थी ना जहांगीर तरीन के। उस वक्त तो सब ठीक था, जब लोगों के इलेक्टेबल्स उठा उठा के लाए जा रहे थे, जब आज़ाद उम्मीदवारों को उठा उठा के लाया जा रहा था। तो ये मैनरिज्म है, मैनरिज्म बदला है, सब्सटेंस कुछ नहीं बदली, सब कुछ वही हो रहा है। तो इसलिए जो मैं कह रहा था और मैं फिर रिपीट करता हूँ अपनी बात को कि इस वक्त ऑल द पार्टीज, सिर्फ एक नहीं, हुकूमत नहीं, हुकूमत एंड अपोजिशन दोनों को कुछ ऐसा करना है कि ये जो बेइज्जती हो रही है सिस्टम की, ये जो जलालत की तरफ हर चीज़ जो है वो जा रही है, इसको बचाएं खुदा के लिए। अगर आपने हिस्ट्री में अपना नाम एज ए गुड पार्लियामेंटेरियन लिखवाना है।
जी लास्ट कमेंट मुसर्रत जबीन साहब, मुसर्रत जमशेद साहब। शॉर्ट।
जी आ, जी उसका जो जलालत से बचने का तो एक ही जरिया है कि हम ये हमें गिराना चाहते थे कि जी हम बड़े अनपॉपुलर है, तो ये आके चेक कर लें ये बड़े पॉपुलर हैं, तो वो क्या उसका तरीकाकार क्या है कि हम अवाम की अदालत में जाए, री इलेक्शन हो, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। दूसरी बात, इलेक्शन से पहले कोई अगर अपनी मुद्दत पूरी करने के बाद किसी दूसरी पार्टी को ज्वाइन करता है, दैट इज नॉट मंडी, एक बात। दूसरी बात, अगर कोई इंडिपेंडेंट आके किसी भी पार्टी को ज्वाइन करता है या कोई दूसरी जमात हमारे साथ इल्हाक करती है, वो ज़मीर फरोशी नहीं हुई थी, वो लोगों ने बाय चॉइस आज़ाद इंडिपेंडेंट लोग हमारे साथ मिले थे। तो प्लीज आप दो मुख्तलिफ किस्म की सिचुएशन को आप मिक्स नहीं कर सकते। तीसरी बात, इंपॉर्टेंट चीज, मंडी लगानी होती तो हमारे लिए लगाना ज्यादा आसान थी, ज्यादा बड़ी मंडी लगाते मैं अर्ज करूं,
हो रहे हैं, उसके ऊपर आपका कौन सा कंट्रोल है? आप उनको भी गद्दार कह रहे हैं।
बुखारी साहब वो खत्म कर लें, बुखारी साहब उनको खत्म करने दें।
हो सकता कि सिचुएशन
बुखारी साहब लेट हर फिनिश, बुखारी साहब उनको खत्म करने दें।
बुखारी साहब सुन लेना जी।
चलिए चलिए।
अच्छा बुखारी साहब अब सुने, मंडी लगाना हमारे पास छह हुकूमतें, सिंध की एक हुकूमत अगर, हाँ ठीक है अमेरिकन डॉलर्स बड़े आए, हम भी इतने पैसे लगा सकते थे, अवाम के टैक्स का पैसा अगर हम लगाना चाहते, बड़ी मंडी लगती, लेकिन हम नहीं लगाएंगे, आखिरी दिन तक नहीं लगाएंगे।
अच्छा हम होने अच्छा इस पर हमें खत्म करना होगा।
हम अवाम के पास जाएंगे, अवाम हमें
अब सबके पॉइंट्स आ गए जी, सबकी क्लियर हैं और अवाम अब देख लेगी, लोग जो देख रहे हैं व्यूअर्स वो डिसाइड करेंगे। लेकिन नाज़रीन सूरत हाल तो संगीन है। अब कल इंशाअल्लाह ताला, कल इस वक्त तक सुप्रीम कोर्ट की उम्मीद है जजमेंट आ चुकी होगी और मामला कुछ आगे की तरफ बढ़ेंगे। हमारी तरफ से इतना ही। खुदा हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।